नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ आशीष तिवारी। आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश कोरोना को हराना है। आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसा कार्यक्रम जो आपको घर बैठे स्वस्थ रहने में मदद करेगा। एक और जहाँ कोरोना काल में पूरा विश्व कोरोना वायरस के प्रकोप से भयभीत है, ऐसे समय में वर्तमान परिस्थितियों के मद्देनजर एक ही शब्द सबसे महत्वपूर्ण है और वह है prevention is better than cure, यानी बचाव ही उपचार है। जी हाँ, कोरोना काल में ऐसी ही सलाह है दुनिया भर के डॉक्टर्स से लेकर विश्व के सबसे बड़े स्वास्थ्य संगठन WHO की। सभी लोग यही कह रहे हैं कि कोरोना काल में बचाव ही उपचार है। सभी का कहना है कोरोना संक्रमण से बचने के लिए बचाव ही उपचार के सिद्धांत को अपनाएँ। इसी के तहत दुनिया भर के करीब 200 देशों में लॉकडाउन लगाकर लोगों को घरों में कैद कर दिया गया है। लेकिन इसके साथ ही भारत देश की एक प्राचीन पद्धति योगा, जिसे प्राचीन काल से ऋषि मुनियों ने अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाया, क्योंकि योग ही है जो शरीर को तंदुरुस्त रखने के साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। कोरोना वायरस का सबसे अधिक प्रभाव कमजोर इम्यून सिस्टम वाले लोगों पर देखा गया है, तो ऐसे में इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए योग जरूरी है। तो योग पर चर्चा करने के लिए आज हम आपके लिए खास कार्यक्रम लेके आए हैं। इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में योगा का अहम योगदान रहता है और आज का जो कार्यक्रम है वो भी योगा पे आधारित है। योग से निरोग रहने की सीख देने के लिए, इस संबंध में चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं योगाचार्य ढाकाराम सापकोटा।
नमस्कार जी।
ढाकाराम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you very much Ashish ji.
जी, सबसे पहला सवाल, योग की अगर बात आती है तो प्रिकॉशन कहां से कैसे किया जाना चाहिए, योग को किन-किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए, क्योंकि तमाम चर्चाएं अपन बाद में करेंगे, लेकिन सबसे पहले योग कब किया जाना चाहिए, किसको करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इस बात पे मैं आपसे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन चाहूंगा योग का।
चलिए, इंट्रोडक्शन करने से पहले हम सभी एक बार ओम का उच्चारण कर लें तीन बार। तो सीधे बैठ जाइएगा, कमर, पीठ, गर्दन सीधा। तीन बार हम ओम का उच्चारण करेंगे।
नमस्कार। जी आशीष जी।
सर, आपने ओम के उच्चारण से शुरुआत की है, तो जानना चाहेंगे इसके पीछे कोई रीजन है कि ओम का उच्चारण आपने सबसे पहले किया है, सवाल का जवाब देने से पहले भी ओम का उच्चारण आपने किया है?
आशीष जी, ओम एक ब्रह्मांडीय ध्वनि है,
जी।
यूनिवर्सल साउंड्स। अगर हम एकदम साइलेंस होते हैं तो हमको सुनाई देती है, और ये जो जितना भी साउंड है दुनिया के अंदर वो ओम से होता है।
जी।
अगर मैं अभी ओम के बारे में बात करने लग जाऊं तो एक घंटा भी कम पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों के पास इतना समय नहीं है।
जी। बिल्कुल।
मोटा मोटी आपसे ये कहना चाहूँगा कि जो ओम है हमारे शरीर को पॉजिटिव सकारात्मक ऊर्जा से भर जाता है। और आप इसको जब अच्छी तरह से करते हैं, आकार मकार उकार इन सब का अलग अलग रेविशंस है।
जी।
ओम जब हम करते हैं तो हमारा शरीर का रोम रोम सकारात्मक ऊर्जा से भरता है।
जी।
और आप घर में करते हैं तो आपका घर ऊर्जा से भर जाता है। इसलिए आप देखिए, जब हम ओम की बात करते हैं तो जैसे आप ओम देखते हैं तो आपको क्या फील होता है?
जी।
एक भगवान का दर्शन, एक ऑरा, हम उसमें स्वयं भगवान को हम फील करते हैं।
जी।
इसलिए ओम, और इस समय पर तो ओम, ओम का बहुत इफेक्टिव है। आपके पास घर में समय नहीं है, अगर 10 से 15 मिनट, 10 मिनट, 5 मिनट अगर आप ओम का उच्चारण करते हैं तो आपका सकारात्मक ऊर्जा आपको मिलता ही है, आपका स्ट्रेस भी कम होता है, और जितने भी इसके फ़ायदे बोलूँगा मैं कम है।
बिल्कुल। जी। जी। जी।
हाँ, जब लेकिन आप जब ओम बोलें तो हम बहुत जल्दी जल्दी ओम बोलते हैं उस तरह से नहीं।
जी।
ओम बोलने के साथ आपको रोए रोए में फील करना होता है कि मैं ओम बोल रहा हूँ।
पूरा ध्यान एक जगह केंद्रित होना, होना जरूरी है।
आशीष जी कहना चाहूँगा कि ओम ही बोलें, ओम ही सुने, ओम ही बंद आंखों से देखें और ओम ही को रोए रोए में फील करें।
जी।
तो उस लेवल पर आप ओम करते हैं तो आपको बेनिफिट मिलता है।
जी।
नहीं तो लोग कहते हैं कि ओम कर लिया, आपने इधर देखा उधर देखा, इस तरह से उसके इफेक्ट आपको नहीं आते हैं। तो स्ट्रेस कम करने के लिए ओम बहुत अच्छा है।
जी।
सो, आप अगर ओम का अभ्यास करते हैं तो मैं एक बार और आपको करके दिखा देता हूँ। अगर आप इस प्रकार से रोज़ 5 से 10 मिनट करेंगे तो आपके लाइफ में स्ट्रेस तो कम होगा ही होगा, 100% होगा, और आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा भी बढ़ेगी।
जी। जी।
सो, बहुत सारे तरीके हैं, सिंपल एक बार मैं आपको बता देता हूं ताकि जो हमारे दर्शकगण हैं उसको करके उसका लुत्फ उठाएं, क्योंकि आज आपके साथ मीटिंग हमारी इसीलिए है ताकि हमारे जो दर्शक हैं इस कोरोना वायरस की वजह से जो घर में बैठे बैठे उसके बारे में कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि पूरी दुनिया बोलती है और आप लोग उसके लिए बोलते हैं।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
तो जब भी आप ओम चैंटिंग करें सो आंखें आपकी बंद हो, चेहरे पे स्ट्रेस नहीं हो।
इसको अपने पूरे शरीर में फील करना कि ओम का प्रकाश के किरणें, उनका ऑरा आपके पूरे शरीर के रोएँ रोएँ में प्रवेश कर रहा है। आपका पूरा शरीर का हर एक अंग ओम का उच्चारण कर रहा है। जब ऐसे पवित्र भाव के साथ आप करते हैं तो ओम का सकारात्मक प्रभाव आपकी बॉडी में दिखता है।
जी, संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे कि योग कब करना चाहिए, किसको करना चाहिए, कैसे करना चाहिए?
<laughs> बहुत अच्छा सवाल किया आशीष जी मुझे। आ, आप मुझे ये पूछते हैं कि खाना कब खाना चाहिए, नाश्ता कब करना चाहिए। मुझे लगता है कि मैंने एक किताब भी लिखा था, एक स्वास्थ्य एक, एक कदम स्वास्थ्य आनंद की, और उसमें मैंने लिखा है कि अगर 24 घंटे में से एक घंटे अगर आप निकालते हैं तो आपके 23 घंटे बेहतर होते हैं आशीष जी।
जी।
तो आप अपने आप सोच लीजिए कि कब करना चाहिए।
जी। तो सबसे अनुकूल जो समय है वो सुबह का माना जाए आपके अनुसार?
हाँ, मेरा कोई अनुसार नहीं चलता आशीष जी, मैं कहता हूँ जब आपको 24 घंटे में से समय मिले तब आपको करना चाहिए, क्योंकि हाँ शास्त्रों में लिखा है कि सुबह का और सायकाल का समय अति उत्तम है, लेकिन आजकल हमारा जो लाइफ स्टाइल है बहुत स्ट्रेस भरा है, हम रात को देर देर तक काम करते हैं।
जी।
अगर रात को आप 3-4 बजे सोएं और मैं सुबह आपको बोलूं आशीष जी सुबह उठ के 6 बजे योगा करो या 5 बजे योगा करो, पॉसिबल नहीं है।
जी। बिल्कुल।
तो हमको समय के अनुसार बदलाव लाना चाहिए।
जी।
हाँ, करने से पहले आपका एम्प्टी स्टमक हो, आप प्रसन्नचित हो, वो महत्वपूर्ण है।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो यहाँ पर आता है कि कोरोना काल में आप प्रसन्नचित्त होने की बात कर रहे हैं, लेकिन सभी के चेहरों पर अगर देखें तो चिंता की लकीरें कोरोना को लेकर के है। तनाव भरी जिंदगी में व्यक्ति अपना जीवन जी रहा है, घरों में कैद, पहली बार शायद जिंदगी में ऐसा समय देखा है कि लोग घरों में बंद हैं, अपने ही घरों में कैद जैसा जीवन जीने पे मजबूर हैं। तो एक आशंकित हैं, एक तनाव भरी जिंदगी वो लोग जी रहे हैं। तो ऐसे समय में उनके लिए कुछ टिप्स हैं आपके पास में जिनसे कि वो तनाव को दूर कर सके और एक खुशमिजाज जिंदगी वो जी सकें?
टिप्स तो मेरे पास बहुत है आशीष जी, लेकिन आज सारा मैं संक्षिप्त में बता देते हैं, क्योंकि देखिए कहना बहुत आसान है।
संक्षेप में। जी।
जो आदमी चिंता कर रहा होता है ना, आप उसको बोल देते हो यार मस्त रहा कर, चिंता मत किया कर, चाहे बगल में जाके खुद चिंतित करके बैठा रहे, ये हमारा हैबिचुअल है।
बिल्कुल।
सो, पहली बात तो कोरोना वायरस को लेकर जो भी है हम सबको मालूम है, तो उसको एक्सेप्ट करने में ठीक है।
जी।
जो गवर्नमेंट ने या डब्ल्यू एच ओ ने जिन चीज़ों को कहा कि इसका सावधानी रखना, तो सावधानी रखना बहुत ज़रूरी है, नो डाउट्स, वो तो रखना है। साथ में एक्सेप्ट करना कि जो है, क्योंकि अंधेरे के बाद दिन होता है, हमेशा हमेशा ऐसा पल रहने वाला नहीं है। मैं मानता हूं कि कुछ प्लस है कुछ माइनस है, तो उन प्लस माइनस को मैं भी चर्चा नहीं करूंगा, क्योंकि मैं सीधे बात पे आता हूं कि कहना आसान होता है, करना मुश्किल होता है। मैंने जो फील किया, जब आप साधना करते हैं ना, तो आप शरीर से और मन से सबसे स्वस्थ होते हैं।
जी।
तो हम सिर्फ बात नहीं करके हम अगर साधना करेंगे तो उसको आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिलता है, ठीक है।
जी।
तो इस दौरान एकमात्र ऐसा एक चीज है आशीष जी जो आपको शारीरिक तौर पर भी फिट रखता है, मानसिक रूप पर भी फिट रखता है और आपका आध्यात्मिक विकास भी आपका होता है।
जी।
और उसके लिए योग से दूसरा कोई चीज़ नहीं है।
जी।
सो, मुझे लगता है कि योग कहीं भी कैसे भी आप कर सकते हैं और it's the best, ठीक है।
जी। कौन सा आसन इसके लिए उपयोगी होगा जिससे कि व्यक्ति अपनी दिनचर्या में उसको आसानी से कर भी ले और उसके फायदे भी बहुत सारे उसको मिल जाए?
आशीष जी पता है हम लोग हर कोई शॉर्टकट चाहते हैं <laughs> तो ठीक है। आ, मुझे लगता है कि
अभी तो खैर समय है सभी लोगों के पास में, घरों में कोई काम भी नहीं है, आराम से एक घंटा भी निकाल सकते हैं, लेकिन भागदौड़ भरी जिंदगी में उसको एक घंटा निकालना या फिर उसको आप अगर यूं कह दें कि शॉर्टकट अगर दे दें तो भी वो अगर 15-20 मिनट में मैं समझता हूं कि अगर योग के लिए निकालता है और रोजाना वो योग करता है तो कुछ तो उसको फायदा मिलने वाला है।
नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मिलेगा, there no doubt. सो दोबारा आपसे मुलाकात होगी तो और चीज़ें भी सीखेंगे ताकि आम पब्लिक को और भी करने का मौका मिले। तो सिंपली आप देखिएगा जो कोरोना वायरस का इफेक्ट है कहाँ पर आता है, आशीष जी आपने फील किया?
जी।
अगर हम जितना भी रिपोर्ट्स देखते हैं उसका
इम्यून सिस्टम पे वो हिट करता है, ऐसा साइंस भी कहती है, और इम्यूनिटी सिस्टम जिसका कमजोर होता है उसको ज्यादा जकड़ता है। ऐसे में व्यक्ति अगर अपने इम्यून सिस्टम को बूस्ट कर ले, इम्यून सिस्टम को मजबूत कर ले, तो वो बचा रह सकता है, उसके ऊपर अटैक नहीं होगा जल्दी से कोरोना का।
तो इसीलिए मैं आपको बोलना चाह रहा हूँ कि इम्यून सिस्टम से आपने देखा होगा सर्दी, जुकाम, खांसी, इस तरह की प्रॉब्लम्स। इम्यून सिस्टम क्यों वीक होता है? अगर हमारा जो फेफड़ा है अगर वो कमज़ोर हो तो आपने कोरोना का अटैक भी आपने देखा होगा कहाँ पर होता है, मोस्टली लंग्स पर और थ्रोट पर होता है।
जी। जी। जी।
अगर हमारा लंग्स मजबूत होगा, हमारा हार्ट मजबूत होगा, तो हमारा एकदम से कोई भी कोरोना वायरस का अटैक या किसी भी तरह का बैक्टीरिया या वायरस हमें अटैक नहीं कर सकता।
जी।
तो हमें क्या करना पड़ेगा कि हमारा इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए प्राणायाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
जी।
प्राणायाम में भस्त्रिका प्राणायाम मुझे लगता है बहुत अच्छा है। देखिए सिंपली जब श्वास लेकर के हम हाथों को ऊपर लेके जाते हैं, सो भस्त्रिका प्राणायाम आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ।
जी। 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 जी।
तो मैं आपको बोल रहा था कि जो भस्त्रिका प्राणायाम में हम मैक्सिमम इनहेलेशन हमको करना, मोस्टली जब हम लंग्स कमजोर क्यों होता है, पहले तो आप इस बात को समझिए कि आपका लंग्स कमजोर क्यों होता है।
जी। जी।
अगर हमारे लंग्स में प्रॉपर मात्रा में प्राणवायु नहीं जाएगा, ऑक्सीजन लेवल नहीं जाएगा, तो हमारा लंग्स कमजोर होगा।
जी। जी।
तो जनरली जो हमारा लंग्स जितना काम कर सकता है, हमारा लंग्स 3000 घन सेंटीमीटर ऑक्सीजन लेने की क्षमता रखता है, लेकिन हम लेते कितना है, लगभग जनरल आदमी 500 से 6 घन सेंटीमीटर श्वास लेता है।
जी। जी।
तो अगर हम ऑक्सीजन का इंटेक अगर हम लंग्स में बढ़ा दें तो आपके लंग्स एक्टिव हो सकते हैं, और आपका लंग्स अगर एक्टिव होगा
जी।
जी।
तो आपका रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगा। उसके लिए जो मुझे लगता है कि बहुत सारे प्राणायाम हैं, लेकिन जो भस्त्रिका प्राणायाम है करने में बहुत सहज है और सहज होने के कारण हर कोई उसको करके उसका फायदा उठा सकता है।
जी। जी।
ठीक है।
जी।
सो, उसमें सिंपली श्वास लेते हुए हाथों को सिर के ऊपर लेके जाना और श्वास ऊपर ले जाएंगे तो हाथों को ऊपर तान देंगे और श्वास निकालते हुए हाथ नीचे लेके आना।
जी। जी।
जब आप हाथों को सिर के ऊपर लेके जाते हैं तब क्या होता है कि आपका चेस्ट एक्सपांड होता है और छाती फूलेगा आशीष जी, तो क्या होने वाला है उधर?
जी। जी। लंग्स का सिस्टम है वो एक्टिव होगा और ऑक्सीजन ज़्यादा जाएगी बॉडी में।
ऑक्सीजन ज़्यादा जाएगा और ऑक्सीजन ज़्यादा जाएगा तो ऑब्वियसली आपके फुसफुस मजबूत होंगे, आपका रेजिस्टेंस पावर मजबूत होगा।
जी।
जैसे सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, देखिए स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है प्राण मुद्रा, इसी के बारे में आपको बताना चाहूंगा।
जी। जी।
ये जो मुद्रा है ना बहुत ही इफेक्टिव है, आपके शरीर में प्राणों को एक्टिवेट करता है।
जी। जी।
तो इस मुद्रा को करने के लिए कोई दिक्कत ही नहीं है, ये मुद्रा कोई भी कर सकता है।
जी। जी।
आप चलते फिरते आधा घंटा पौना घंटा इस मुद्रा को आप करते हैं, जो पहले स्क्रीन पे दिखाया था, इस स्क्रीन पे दिखाया था, तो वो बहुत अच्छा है।
जी। जी।
और साथ में भस्त्रिका प्राणायाम आप देख ही रहे हैं।
जी। जी।
सो श्वास लेते हुए हाथ ने ऊपर लिया। अब देखिए जब हाथों को ऊपर लेके जाते हैं तो आपका लंग्स फूल गया।
जी।
और आपको मालूम है लंग्स से संबंधित क्या क्या समस्या होती है? सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, टीबी है, एलर्जिक प्रॉब्लम्स हैं, साइन, ये सारी समस्याएं हमारे इम्यून सिस्टम को कमज़ोर होने के कारण होती हैं।
जी।
अगर आप भस्त्रिका रोज करते हैं तो इस प्रकार की समस्या आपको नहीं आती, अगर हैं तो धीरे धीरे जाएंगी, पहली बात।
जी।
दूसरा, हम कहते हैं दिल मजबूत होना चाहिए। तो अगर आप जब भस्त्रिका करते हैं तो आपका हार्ट भी इस जगह पर है, उसको भी प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन मिलने से आपका हार्ट भी मजबूत होता है और हार्ट से संबंधित समस्याएं सही होती
जी। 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 योगाचार्य ढाकाराम जी से चाहूंगा कि भस्त्रिका को किस प्रकार से किया जाना चाहिए, क्या फायदा लोगों को होगा और कैसे इसको करके और अपने इम्यून सिस्टम को बूस्टअप कर सकते हैं।
हैं। आशीष जी, उसके फायदे के बारे में तो हमारी बहुत चर्चा हो गई, लेकिन मोटा मोटी कैसे एक आम पब्लिक करें ताकि उसका बेनिफिट उठाएं।
जी।
तो एक तो कमर सीधा, पीठ सीधा, गर्दन सीधा करके बैठेंगे पहली बात, जहाँ भी करें और कहीं भी कर सकते हैं आप, गार्डन में, रूम में, बेड में।
जी।
श्वास लेने के लिए अलग से जगह नहीं चाहिए, श्वास लेने के लिए अलग से जगह नहीं चाहिए, सबसे बड़ी बात।
जी। जी।
सो, श्वास लेते हुए अपने हाथों को सिर के ऊपर लेके जाना है, जैसे दो सेकंड श्वास को लेने में ऊपर और दो सेकंड श्वास को निकालने में।
जी। जी।
तो जितना समय आपको श्वास लेने में लगे उतना समय श्वास को निकालने में लगाना, पहली बात।
जी।
और दूसरी बात, जब श्वास सौ प्रतिशत लेना है और सौ प्रतिशत निकालना है, चेहरे पे कोई भी स्ट्रेस नहीं होना चाहिए।
जी।
सो, उस चीज़ का बैठने का विशेष ध्यान रखिएगा कि कमर सीधा रहे, पीठ सीधा रहे। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, वो जितना सीधा रहेगा, जितना छाती फुला हुआ रहेगा, वो
जी। नीचे आपने कंबल जैसा जो कुछ है उसके ऊपर आपने बैठ करके इसको आसन को किया है।
जो लोग नीचे नहीं बैठ सकते उन लोगों के लिए मैंने कहा कि नीचे गद्दी लगा सकते हैं, स्टूल के ऊपर बैठ सकते हैं, जरूरी नहीं है कि
अच्छा, सामान्य जो है वो तो फर्श पे बैठ के कर सकता है इसको, उसको।
हाँ, जो लोग कमर सीधा रख सकते हैं वो लोग फर्श पे बैठ के कर सकते हैं, ठीक है।
जी।
सो और जो लोग सीधा बैठ सकते हैं वो सीधा बैठ के कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत है नहीं।
जी।
महत्वपूर्ण है सीधा बैठना।
जी।
सो आप देखिएगा, श्वास लेते हुए अपने हाथों को सीधे ऊपर लेके जाना और श्वास निकालते हुए नीचे।
जी।
मैं आपको बता ही चुका हूं ये आ, कम से कम चार मिनट आप करें और एक मिनट ऑब्जर्वेशन करें, तब इसका बेनिफिट होता है।
बिल्कुल। जी।
और आपके पास समय है तो दस मिनट भी कर सकते हैं। इसको करने से आपका फायदा ही आपको होने वाला है, आपका लंग्स एक्टिवेट होने वाला है। तो दिन में कम से कम तीन बार इसको आप करें। अभी आपका
जिसने कभी नहीं किया हो, पहली बार वो करना चाहता है तो कितने टाइम तक वो करे?
कम से कम पाँच से दस मिनट, पाँच मिनट तो करना ही है।
जी।
और मैं कहता हूं कि दस से पंद्रह मिनट भी करें तो नुकसान नहीं है आशीष जी।
जी।
श्वास लेने में कैसा नुकसान?
बिल्कुल। और कोरोना के काल में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो फेफड़ों को लेकर के है, श्वसन क्रिया को लेकर के सबसे बड़ा अटैक देखने को मिलता है।
जी
तो इसमें मैं समझता हूँ जैसा आप बता रहे हैं तो सबसे ज्यादा जो बेनिफिट है वो मिलने वाला है लोगों को।
हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
जी।
और लेकिन हाँ, आंख बंद करके पूरा ध्यान श्वास पे फोकस करके करें। और दूसरा चीज, इससे स्ट्रेस भी कम होगा। एक आशीष से आपसे सिंपल बात बोलता हूं कि श्वास अगर लंबा गहरा होगा तो मन कैसा होगा?
जी। बिल्कुल।
अगर आपका श्वास लंबा गहरा होगा तो मन कैसा होगा?
शांत।
शांत होगा। और मन शांत होगा तो श्वास कैसे चलेगा? लंबा गहरा।
बिल्कुल।
तो इसलिए भस्त्रिका प्राणायाम आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के साथ आपके स्ट्रेस को भी कम करने के लिए बहुत अच्छा है। आप पाँच मिनट करके देखिए, सभी मित्रों से कहूंगा, दर्शकों से कहूंगा, अनुफिला रिजल्ट्स दिन में तीन बार।
जी। बिल्कुल। इसके साथ ही मैं जानना चाहूंगा सर, अभी लोग घरों में हैं, घरों में रह करके एक जकड़न भरी जिंदगी, क्योंकि दिन भर भागदौड़ भरी जिंदगी में रहने वाला इंसान एक पिंजरे में कैद हो गया है और अपने ही घर की चार दीवारी में वो बंद है। ऐसे में अपने आप को एक घुटन सी महसूस कर रहा है, अपने आप को एक चार दीवारी में कैद पा करके कहीं मॉर्निंग वॉक वॉक पे नहीं जा पा रहा है, वो कुछ अपने शरीर को फिटनेस नहीं मान बना पा रहा है उसकी, तो क्या कर सकता है ऐसे कुछ आसन जो घर पे बैठ के वो कर सके और अपने बॉडी को फिट रख सके?
जैसे मैंने आपको प्राणायाम बताया, प्राणायाम हमारे मन का शुद्धिकरण करता है, हमारे मानसिक दशा को अच्छा करता है और आपकी एनर्जी को बूस्ट करता है।
जी।
इसी के लिए मुझे लगता है कि ताड़ासन बहुत अच्छा है। <laughs> ठीक है, आपने कभी अंगड़ाई लिया होगा आशीष जी?
जी। जी।
सुबह सुबह उठ के क्या करते हैं हम? अंगड़ाई लेते हैं ना कभी कभी, जब शरीर थका हुआ होता है।
जी।
तो योग की भाषा में जो ताड़ासन है, I love this posture.
जी। कैसे करते हैं उस ताड़ासन को, किस प्रकार से करते हैं?
कैसे करते हैं मैं स्क्रीन पे आपको दिखा देता हूँ, बहुत आसान है।
जी। जी।
एड़ी पंजे मिलाना है देखिए इस प्रकार से, और एड़ी पंजे आपने मिला दिए।
जी।
देन अपने हाथों को धीरे धीरे बगल से उठाइए और रोल करिए। रोल करने के बाद हाथों को पूरा बगल में तानिएगा और अपने हाथों को ऊपर तान कर उंगलियों को आपस में फंसा दें। इस प्रकार से हथेली का रुख आकाश की तरफ करें।
जी।
उसके बाद शरीर को खूब ताने आप, जैसे आप घर में तो छत को छूना चाहते हो, और अगर आप हमारे दर्शक लोग अगर छत को छू लेंगे तो मैं इनाम भी भेज दूंगा एक लाख रुपए। <laughs> तो इस, इस प्रकार से पूरा शरीर तान दें।
जी।
आपका घुटना, आपका पेट अंदर पिचक जाए, छाती फूल जाए, एकदम इतना ताने कि शरीर का रोम रोम ये कहने लगे आशीष जी कि और मैं नहीं कर सकता, नहीं कर पा रही हूँ।
जी।
सो इस प्रकार से अगर आप करते हैं तो आपका शरीर और एक मिनट तक रुक करके फिर धीरे धीरे कम से कम एक मिनट करना है और धीरे धीरे वापस आएंगे आप। जिस प्रकार से आप आसन में गए थे ठीक उसी प्रकार से धीरे धीरे आपस में आएंगे और समस्थिति में पैर थोड़े से खोल करके आप रिलैक्स करेंगे।
जी। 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 क्या फायदा मिलने वाला है इस आसन से?
<laughs> आपने मुझसे बोला क्या फायदा मिलने वाला है।
जी।
आशीष जी मैं पहले ही कह चुका हूं कि आप
क्योंकि फायदे की बात ज़्यादा समझ में आती है लोगों को, अगर इसका फायदा आप बताएंगे तो लोग आराम से इसको आसानी से करेंगे और अपनी दिनचर्या में इसको शामिल भी करेंगे।
आई आ, मैं कहता हूँ मैं प्यार, इस पोस्चर को प्यार करता हूँ आशीष जी। जब भी मैं कहीं भी मेरा डिस्कशन होता है, मेरे लेक्चर होते हैं, तो इस आसन को मैं ज़रूर इंक्लूड करता हूँ। आपका शरीर का रोम रोम खुल कर आपका शरीर स्फूर्तिवान हो जाता है और एनर्जेटिक हो जाता है, सारे जोड़ खुल जाते हैं।
जी।
मैं आपको गारंटी से बोलता हूँ कि आपका एक दो किलोमीटर दौड़ना और तीन मिनट करना ये ज़्यादा बेहतर है।
जी। जी।
तो एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
आप अपने रूम में कर सकते हो, अपने बाथरूम में कर सकते हो, अपने किचन में कर सकते हो, और wherever you can do and whatever time you can do.
जी। बिल्कुल।
सुबह कर लो, दोपहर कर लो, शाम को कर लो, रात को कर लो, और हमें अपने को हमेशा ऊर्जावान पाओ।
बिल्कुल।
मैं यही ज़रूर कहना चाहूँगा, इसको करते हुए मोस्टली लोग जल्दीबाजी करते हैं, और मैं कहता हूँ जल्दीबाजी का काम शैतान का होता है <laughs> हम सब नहीं है। तो आसन में जाने में आधा मिनट, आसन में आने में आधा मिनट, एक मिनट तक आसन को होल्ड करना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेच देकर, स्ट्रेस नहीं आशीष जी, नो स्ट्रेस नहीं, स्ट्रेच दे करके, हाँ, और आधा मिनट एक मिनट वापस आके आराम करना है।
जी। तनाव मुक्त रह करके।
तो टोटल तीन मिनट इसको करने में लगते हैं। तो आपने भस्त्रिका किया, उससे आपका मन शांत हो गया, और आपने ताड़ासन किया तो आपका तन शांत हो गया। तो तन और मन दोनों को स्वस्थ रखने के लिए मैं पब्लिक को, दर्शक को आठ मिनट का प्रोग्राम दे दिया।
जी।
देखिए, पाँच मिनट का भस्त्रिका प्राणायाम और तीन मिनट ताड़ासन, तो कितना हुआ? आप दिन में दो तीन बार इस तरह से समय निकालें और दो तीन मिनट का प्रोग्राम और दे दूंगा आपके साथ रहते रहते, ताकि आदमी हर दस दस मिनट का प्रोग्राम दिन में तीन बार करेगा तो अपने आप को एक अलग ही एनर्जी उसका महसूस होगा, गारंटी से होगा।
जी। बिल्कुल। जी। लोग गुमसुम सी जिंदगी जी रहे हैं, लोगों ने हंसना लोग भूल गए हैं, लेकिन बाहर जब निकलते थे तो लोग कहीं भी दोस्तों से मिल लेते थे, हंसने का गुदगुदाने का उनको मौका मिलता था। अभी कोरोना की जैसे ही रिपोर्ट्स आती है, किसी भी टीवी चैनल को वो खोलता है तो वर्ल्ड में इतने मर गए, देश में ये हो रहा है, कोरोना का कोलाहल चारों तरफ देखने को मिल रहा है, उसको कुछ नया कुछ देखने को नहीं मिल रहा है और वो एक गुमसुम सी जिंदगी, एक घुटन सी जिंदगी जी रहा है। तो ऐसे में उसको हंसने के लिए, उसको स्वस्थ रहने के लिए कोई ऐसी क्रिया है, कोई ऐसा आसन है जिसके माध्यम से वो हंस सकता है, उसके माध्यम से स्वस्थ रह सकता है?
आ, सबसे ज़्यादा तो लोगों को परेशान करने में आप लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत है। इतने मर गए, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, आप लोगों के मैसेज। तो आदमी सुबह उठते ही आशीष जी ये देखता है कि सबसे पहले व्हाट्सएप, मैगजीन्स। तो मैं ऐसे भाइयों को कहना चाहूँगा कि सुबह उठते ही कोई अच्छी चीज़ें पढ़ें। अभी तो महाभारत है, रामायण है, अच्छी अच्छी चीज़ें हैं।
जी।
और मैं आपको खुश होने के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ देने वाला हूँ जिससे आप कभी भी हंस सकते हैं।
जी। जी।
आपने बोला कि बाहर हम जा नहीं पा रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा समय है। समय तो बुरा है, खैर उसको भी अच्छा ही देखिए, आप परिवार के बीच में हैं, इतना समय हम नहीं दे सक पाते थे, वातावरण शुद्ध हो गया।
जी।
और मैं कहता हूँ योग बोलता है तुम अंदर देखो और हम बाहर देखना चाहते हैं। और कभी भी अगर आप अंदर देखोगे तो आप खुश रह सकते हो, मस्त रह सकते हो।
जी। जी।
आप कहेंगे अंदर,
कैसे करना चाहिए ये जो आप बता रहे हैं आसन?
मैं कहता हूं आशीष से खुद को देख के हंसना चाहिए। और आप बोलेंगे यार
एक बार आप करके बता देंगे तो अच्छे से समझ में आएगा दर्शकों को।
आशीष जी आप कहेंगे आप तो बिना मतलब के हंसते हैं। बिना मतलब के हंसना ही योग है आशीष जी, मतलब से तो सभी हंसते हैं।
तो ये योग की भाषा में इसे हास्यासन कहा जाएगा और इससे बेनिफिट बॉडी को मिलता है।
नहीं, मैं हास्यासन से भी आगे की बात करता हूं आशीष जी।
जी।
मैं हंसा, उसके पीछे कारण था मैं आपके सामने हूं इसलिए हंसा। भगवान ने मुझे इस लायक बनाया कि मैं आज आपके सामने हूं।
जी। जी।
तो कभी भी अपने आप को छोटा महसूस करते हैं ना, तो आप अपने से छोटे को देखिए, आपको गर्वान्वित होगा कि मैं उससे बड़ा हूं।
जी। जी।
और आशीष जी एक सबसे बड़ी बात बताता हूं हंसने का। तो आज के बाद मैं चाहूंगा सारे दर्शक इस बात को ध्यान रख के हंसें, और उस बात को अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप सौ प्रतिशत हंसेंगे।
जी। जी।
इस दुनिया में करोड़ों करोड़ों लोग आए चले गए, अभी कोरोना की वजह से जा जाएंगे, लेकिन आशीष जी आप जैसा कोई नहीं है।
जी, बिल्कुल। जी। बिल्कुल। बिल्कुल। समय की नज़ाकत को देखते हुए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि सिर्फ 30 सेकंड में कोई ऐसा मैसेज आप दें जिससे कि लोग घर में रह करके एक पंच लाइन जिससे कि लोग स्वस्थ रह सकें।
आप नियमित प्राणायाम करिए पाँच मिनट और तीन मिनट ताड़ासन करिए।
जी। जी।
उसके बाद हास्यासन करके आंखें बंद करके अपने पूरे शरीर में फील करिए कि आपका, आप दुनिया में एक अजीब हैं, आप जैसा कोई नहीं है।
जी। जी।
तो 11 मिनट का लगभग प्रोग्राम दे रहा हूँ, आप करके देखिए और मुझे बताइएगा, आशीष जी को बताइएगा विदिन दो से तीन दिन में क्या फ़र्क आता है।
जी। बिल्कुल।
स्वस्थ रहें, मस्त रहें और परमपिता परमेश्वर की अनुकंपा ऐसी बरसती रहे हम सभी पर, ऐसी दुआ करें। धन्यवाद।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ स्टूडियो में आप आए और लोगों तक एक अहम जानकारी आपने पहुंचाई। योग के माध्यम से आप निरोग रह सकते हैं। Prevention is better than cure, बचाव ही उपचार है और कोरोना काल में योग से अच्छा बचाव का तरीका कुछ और नहीं हो सकता है। इस खास प्रस्तुति में फिलहाल के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। आप देखते रहिए A1TV। नमस्कार।